कर्म में जब हो कुशलता, चित्त में समदर्शिता, बुद्धि में स्थित प्रज्ञता, पार्थ यही योग है, पार्थ यही योग है।
ॐ श्री परमात्मने नमः। श्रीमद्भगवद्गीता। मृत्युः सर्वहरश्चाह मुद्भवश्च भविष्यतां कीर्तिश्रीर्वाक्च नारीणां स्मृतिर्मेधा धृतिक्षमा बृहत्साम तथा साम्नां गायत्री छन्दसामहं मासानां मार्गशीर्षोः मृतूनां कुसुमाकरः द्यूतं छलयतामस्मि तेजस्तेजस्विनामहं जयोऽस्मि व्यवसायोऽस्मि सत्वं सत्ववतामहं वृष्णीनां वासुदेवोऽस्मि पाण्डवानां धनञ्जयः मुनीनामप्यहं व्यासः कवीनामुशना कविः दण्डो दमयतामस्मि नीतिरस्मि जिगीषतां मौनं चैवास्मि गुह्यानां ज्ञानं ज्ञानवतामहं यच्चापि सर्वभूतानां बीजं तदहमर्जुन न तदस्ति विना यत्स्यान्मया भूतं चराचरं नान्तोऽस्ति मम दिव्यानां विभूतीनां परन्तप। एष तु उद्देशतः प्रोक्तो विभूतेर्विस्तरो मया। यदि यद्विभूतिमत्सत्त्वं श्रीमदूर्जितमेव वा तत्तदेवावगच्छत्वं मम तेजंशसम्भवम्। अथवा बहुनैतेन किं ज्ञातेन तवार्जुन। विष्टभ्यामिदं कृत्स्नमेकांशेन स्थितो जगत्। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासूपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे विभूतियोगो नाम दशमोऽध्यायः।
कर्म में हो कुशलता, पार्थ यही योग है।
आज विभूति योग का पाठ पूरा हुआ। अपनी विभूतियों को बताते हुए श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं प्रत्येक ऊर्जावान चीज में श्रेष्ठ हूँ और सभी मेरी ही उस ऊर्जा के प्रतीक हैं जिससे प्रगति होती है। हम भी अपने कर्म कुशलता से ऊर्जा को बचाकर ही विभिन्न क्षेत्रों में विकास के पथ पर आगे बढ़ सकते हैं और इन कुदरती संसाधनों और पेट्रो उत्पादों में संचित ऊर्जा का समुचित उपयोग ही है विकास और सुख का सुगम उपाय, जिस पर pcra रोशनी डाल रहा है। तो दोस्तों, पेट्रो पदार्थों की बचत कैसे करें, इस बारे में देखते हैं एक लघु नाटिका।
अस्सलाम वालेकुम घासलेट मियाँ।
वालेकुम सलाम डीजल मियाँ।
क्या बात है, अब्दुल पेट्रोल और मिस सी एन जी अभी तक नहीं आए?
बड़े लेट लतीफ हैं भाई, आप इतनी दूर से तशरीफ ले आए हैं, पर मिस सी एन जी और पेट्रोल भाई पास रहते हुए नहीं आए।
Good morning to everybody. Hi, how are you, Dadu Ghaslet?
सलाम भाईजान।
सलाम।
कहिए क्या गिन रहे हैं, अल्लाह का नाम?
अरे मैं तो अपने आखिरी दिन गिन रहा हूँ, पर तुम भी तो बूढ़े हो गए हो, अब हमारे दिन तो लदे फदे हैं।
But I'm young, Dadu. I'm clean. All of you smell bad. You're Mister Pollutants.
अरे बेटी, ज्यादा नखरे मत करो बुजुर्गों से। हाल ही की बात है, हम सब जवान थे, पर इस इंसान ने हमारा इतना खून चूसा कि हमें बुढ़ा बना दिया है।
हाँ चाचा जान, देखो इंसानों का पागलपन, रोज आपस में लड़ते रहते हैं और शामत हमारी। दुनिया की लड़ाई में दुनिया के कितने तेल के कुएं में आग लगा दी गई और आपस की लड़ाई में मिलिट्री की गाड़ियां, तोपे, टैंके। अरे अल्लाह बचाए इन शैतानों से। अगर जंग की बजाय अच्छे कामों में हमारा इस्तेमाल किया होता तो कितना अच्छा होता।
अरे मुझे देखो, मैंने इनके घरों में रोशनी की, इनके चूल्हे जलाए, पर यहाँ टिड्डियां कम पैदा होती हैं और इंसानों के बच्चे ज्यादा। आज पूरे जहान में सात सौ करोड़ लोग हैं, बीस साल बाद ये चौदह सौ करोड़ हो जाएंगे। तब मैं अपनी बूढ़ी हड्डियों से कहाँ तक इनकी सेवा कर सकूंगा।
ये इंसान बड़ा स्वार्थी है, ज्यादा से ज्यादा कारें रखना, बिजली की खपत। अरे भाई, बिजली का भी तो हमें चला रहे हैं। पानी के जहाज, रेलगाड़ियां, हवाई जहाज पिए जा रहे हैं हमें। पता नहीं ये इंसान अपनी आने वाली पीढ़ी को कुछ देगा भी या नहीं।
पर मैं तो अभी जवान हूँ, मैं आपकी तरह से धुआं भी नहीं फैलाती, ना मैं आपकी तरह डर्टी हूँ।
ज्यादा घमंड मत करो बेटी अपनी जवानी और खूबसूरती पर। जवान तो हम भी थे, पर इस इंसान ने हमें इसका गार पर ला छोड़ा है, तो तुम कितने दिन टिक सकोगी?
पर दादू, what will this man do after we are all finished? After all, we must suggest him to conserve us.
हाँ हाँ दादू, इंसान क्या करे बताइए।
अगर इंसान चाहता है कि हम उसके साथ साथ उसके आने वाली पीढ़ियों की भी सेवा करें, तो उसे हमारा उतना ही इस्तेमाल करना होगा जितना कि आवश्यक है, वरना एक दिन ऐसा आएगा जब कारें, बसें, रेलें, हवाई जहाज तो होंगे, पर उन्हें चलाने वाला ईंधन नहीं होगा।
हाँ हाँ चलो, हम सब इंसान को समझाएं, शायद उसकी समझ में कुछ आ जाए।
तो ए इंसान जागो
और समझो हमारा महत्व,
और मत करो हमारा दुरुपयोग, ताकि हम लंबे समय तक तुम्हारा साथ दे सकें। जागो ए इंसान जागो।
साथियों, मिट्टी का तेल, पेट्रोल, डीजल, एल पी जी इत्यादि ऐसी ऊर्जा है जिसके बिना हमारा रोजमर्रा का व्यवहार संभव ही नहीं है। तो क्या इसकी फिजूल खर्ची ठीक है? ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में हम सभी को सोचना चाहिए और एक ऐसा संस्कार अपनाना है जिससे बचत करना हमारी आदत में ही शामिल हो जाए। यही तो है Sanrakshan Yog. अब आपके पत्रों की बारी है, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। साथियों, ब्रेक के बाद आप कार्यक्रम में मैं शामिल करूंगी आपके पत्र। ये पत्र हमें भेजा है शुभकरण जी ने धनबाद से हमारे रेडियो कार्यक्रम बूंद बूंद की बात के लिए। इन्होंने इंटरनेशनल क्योटो प्रोटोकॉल पर अपनी जानकारी भेजी है, साथ ही स्लोगन भी भेजा है, ऊर्जा है सोना, इसे यूं ही ना खोना। शुभकरण जी, हमें आशा है कि आपके स्लोगन से और भी कई लोग ऊर्जा संरक्षण के महत्व को समझकर अपना योगदान देंगे। ये पत्र है मुजफ्फरनगर से शालिनी कौशिक का, हमारे टीवी कार्यक्रम खेल खेल में बदलो दुनिया के लिए। ये लिखती है कि यदि हम यूं ही बिजली खर्च करते रहे तो एक दिन अंधेरे में डूबना तय है, इसलिए हमें चाहिए कि हम बिजली का कुशल उपयोग करें। शालिनी जी, पत्र लिखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज हम आपको फर्नेस में ऊर्जा की बचत कैसे की जाए इस विषय पर जानकारी देते हैं। फर्नेस में हमें चाहिए कि आवश्यकता से अधिक हवा का प्रवेश न होने दें। यदि अनावश्यक हवा को दस प्रतिशत तक रोका जा सके तो एक प्रतिशत ईंधन की बचत होती है। यही सावधानी बॉयलर में भी रखनी चाहिए, क्योंकि हवा ज्यादा होने से कंबशन की एफिशिएंसी घट जाती है, जिससे ईंधन की खपत बढ़ जाती है। हमें उम्मीद है कि आप हमारे इन टिप्स पर जरूर अमल करेंगे और ऊर्जा संरक्षण में अपना योगदान देंगे। और हाँ, एक और विशेष बात, हमें पत्र लिखना नहीं भूलिएगा। हमारा पता है
Sanrakshan Yog, P C R A दस भीकाजी कामा प्लेस, नई दिल्ली एक एक शून्य शून्य छः छः, भारत। आप हमें एस एम एस भी कर सकते हैं। कंट्री कोड है नाइन वन और नंबर है nine eight double one double seven one seven one seven. हमारा ईमेल I D है S Y at the rate P C R A dot O R G. अधिक जानकारी के लिए हमारी website W W W dot P C R A dot O R G पर संपर्क करें।
कर्म में हो कुशलता, पार्थ यही योग है।